Welcome back guys, आज की इस वीडियो के अंदर हम कर रहे हैं gaming setup Wars के अल्टीमेट एडिशन का एक fresh episode. एंड इस अगर आपको भी पार्टिसिपेट करना है सीरीज के अंदर तो बहुत ही सिंपल है। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दिया हुआ है जहां पर मैंने सारे रूल्स एंड रेगुलेशन समझा रखे हैं कि आपको इसके अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए क्या क्या चीजें फॉलो करनी पड़ती हैं, वो जाकर देखो एंड then मुझे इस ईमेल एड्रेस पर अपने सेटअप की फोटोज और सारी की सारी बायो मुझे भेज दो। सो विद that said शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज के अल्टीमेट एडिशन में से सबसे पहला सेटअप जो मैं फीचर कर रहा हूँ वो हमें भेजा है हुसैन ने, जो कि फोर्टीन ईयर्स का स्टूडेंट है, जो कि बिलोंग करता है मुंबई से। इसके सेटअप के अंदर जो उसके पास gaming कंसोल है वो है एक playstation 4 फैट वन टीबी और उसके साथ ही यूज करता है सोनी की एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव भी। एक्सेसरीज की बात करूं तो इसके पास एक पी एस वी आर भी है और उसके अलावा एक प्ले स्टेशन कैमरा है, डुअल शॉक 4 है एक एक्स्ट्रा, और जो स्पीकर्स यूज करता है वो आते हैं डेनॉन की तरफ से, जिसके अंदर डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी है, तो इसका साउंड एक्सपीरियंस जो है वो काफी सही रहता होगा। जो ये टीवी यूज करता है वो है सोनी का, जो कि एक फोर्टी इंचेस का फुल एच डी टीवी है। जो इसके पास gaming कलेक्शन है उसमें प्रेजेंटली इसके पास जो गेम्स है उसकी लिस्ट आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। टू नेम अ फ्यू मैं यहाँ पर बोल देता हूँ, the last of us, Mad Max, Uncharted the Nathan Drake collection, God of War 3 remastered. And उसके अलावा ये भी कह रहा है कि अपने फ्रेंड्स के साथ एक्सचेंज करके भी गेम्स खेलता रहता है, तो इसने खेली काफी सारी हैं, भले इसकी कलेक्शन में ये थोड़ी सी गेम्स है। एंड FINALLY बात करते हैं भाई के कंप्लीट सेटअप के लुक के बारे में। एंड यार आप देख सकते हो टोटल एम के बी एच डी वाली वाइब्स आ रही है नहीं आ रही। एंड इसने इतना नीट एंड क्लीन भी रखा हुआ है, उसके साथ साथ वायर मैनेजमेंट भी बहुत अच्छी करी हुई है। नीचे वाली शेल्फ में आप देख सकते हो आर्टिफिशियल प्लांट्स पड़े हैं, उसके साथ साथ लॉरी के दो मिनिएचर मॉडल्स पड़े हैं, लॉरी ट्रक जो भी कह लो, जो कि बहुत सही लग रहा है ग्रीन वाला खासकर। एकदम राइट हैंड साइड कॉर्नर पे एक चेस्ट पड़ा है जो इसके सेटअप को ना एक काफी एथनिक सी फील दे रहा है, वो मुझे बहुत सही लग रहा है एंड इसके ओवरऑल सेटअप के साथ भी जा रहा है। एंड अगर मैं टॉप शेल्फ की बात करूं तो वहां पर अगेन एक बाइक का मिनिएचर मॉडल पड़ा है एंड उसके साथ साथ इसने अपनी ट्रॉफीज लगा रखी है जो इसको शायद स्कूल से मिली होंगी। एंड ऑब्वियसली आप लोगों को समझ आ ही गया होगा कि अगर मैंने इतनी तारीफ कर दी है तो भाई को इंप्रूवमेंट की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि यार जो मैं इंप्रूवमेंट्स के लिए सजेशंस देता हूँ जैसे वायर मैनेजमेंट की या फिर एलईडीज की, उन सब की टोटली इसको कोई जरूरत नहीं है। जैसा है ये सेटअप एकदम अच्छा लग रहा है। सो, अगले सेटअप की तरफ बढ़ते हैं जो कि मुझे भेजा है Karan Wankhede ने, जिसका यूट्यूब नेम है डेड पायरेट gaming. डिस्क्रिप्शन में भाई के चैनल का लिंक भी मिल जाएगा, चेकआउट करना, अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब भी करना। सो, करण भाई 25 साल का है एंड ये एक बिजनेसमैन है और ये बिलोंग करता है चंद्रपुर से, जो कि है महाराष्ट्र में। भाई के पास एक gaming कंसोल और एक gaming लैपटॉप दोनों ही है। जो कंसोल है वो है Xbox one S one T B Devil May Cry special edition वाला, और जो इसके पास लैपटॉप है वो आता है असूस की तरफ से, जिसके अंदर जो कॉन्फ़िगरेशन है वो है I five third gen, eight G B RAM और टू जी बी एनवीडिया का ग्राफिक्स कार्ड। भाई के पास लगभग 79 गेम्स की ह्यूज कलेक्शन है, बट उनमें से मैं कुछ के नाम ले देता हूँ, G T A 5, FIFA 2020, Gears of War, Forza 6 और बैटमैन। एक्सेसरीज की बात करें तो इनका जो टीवी है वो है एक फोर के स्मार्ट टीवी जो आता है एलजी की तरफ से। ये अपने सेटअप के अंदर एक टू टेराबाइट की एक्सटर्नल हार्ड डिस्क भी यूज करते हैं। उसके अलावा इसके पास अपने लैपटॉप के लिए एक कूलिंग पैड भी है। अपने लैपटॉप के साथ ये जेब्रोनिक्स का एक कीबोर्ड और माउस भी यूज करता है। एंड उसके अलावा लैपटॉप में gaming करने के लिए इसके पास एक वायर्ड कंट्रोलर भी है। भाई ने अपने लैपटॉप को भी थोड़ा सा पर्सनल टच देने के लिए एक स्किन चढ़ा रखी है जो कि अगेन काफी अच्छी लग रही है। एंड ये स्किन जो है ना वो काफी सस्ता जुगाड़ है, अगर आप अपने लैपटॉप के थोड़े से डेंट्स वगैरह छुपाना चाहते हो या फिर एक रिफ्रेशिंग सी लुक देना चाहते हो अपने लैपटॉप को, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हो। नो नीड टू से कि करण भाई ने वायर मैनेजमेंट बहुत तगड़ी करी हुई है। इनफैक्ट इसने एक कस्टम एक्सटेंशन कॉर्ड बनवा रखा है, एक्सटेंशन बॉक्स बनवा रखा है जो उसने अपने टीवी के पीछे रखा हुआ है, सो दैट जो भी वायर्स हैं वो टीवी के पीछे ही रहे। और इसके डेस्क के ऊपर भी ना कोई क्लटर नहीं है, जैसा कि आप देख रहे हो सिर्फ gaming कंसोल पड़ा है, मतलब कि एक्सबॉक्स पड़ी है, और उसके अलावा बस दो चार चीजें वही पड़ी है जो इसको डेली काम में आती होंगी, जैसे कि सैनिटाइजर। सो अगेन मैं वही कहना चाहूंगा कि हुसैन भाई की तरह करण भाई को भी अपने सेटअप में किसी भी इंप्रूवमेंट की नीड नहीं है, जैसा है बिल्कुल परफेक्ट है। सो, इस एपिसोड का जो नेक्स्ट सेटअप मैं फीचर कर रहा हूँ वो मुझे भेजा प्रिंस ठाकुर ने। एंड यस, मैंने नेक्स्ट एपिसोड का सेटअप बोला है। मुझे याद है पिछली वीडियो में मैंने नेक्स्ट एपिसोड का एपिसोड बोल दिया था, भाई सारा कमेंट सेक्शन सिर्फ उसी से भरा हुआ था। सो, इस एपिसोड का जो नेक्स्ट एपिसोड है वो हमें भेजा है केशव ने। मुझे लग रहा है उस एपिसोड के अंदर किसी ने gaming setups देखे ही नहीं होंगे, सिर्फ वही चीज नोट करी होगी। तो प्रिंस भाई भी अपना यूट्यूबर है, इसका एक gaming चैनल है यूट्यूब पर, एंड उसके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार जरूर चेकआउट करना है, अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब भी करना। भाई की एज है 23 ईयर्स और भाई जॉब भी कर रहा है, स्टडी भी कर रहा है एंड यूट्यूब पर भी चैनल मेंटेन कर रहा है। कूडोज भाई। एंड I think भाई बहुत अच्छा मैसेज दे रहा है आप सभी लोगों को, खासकर वो लोग जो सोचते हैं कि यार यूट्यूब जो है वो एकदम से आपका मेन इनकम सोर्स बन जाएगा। ऐसा नहीं होता। यूट्यूब को पहले अपनी जॉब या फिर स्टडी के साथ एक साइड बिजनेस बनाओ, साइड वर्क बनाओ एंड उसको फिर मेन स्ट्रीम आप बाद में कर सकते हो जब वो आपको एक इतना अच्छा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट देने लग जाए कि आपको और कुछ करने की नीड ही ना पड़े। भाई के पास एक playstation 4 स्लिम है वन टीबी और एक डेल का लैपटॉप भी है, बट वो जो लैपटॉप है वो एक gaming लैपटॉप नहीं है, वो एडिटिंग वगैरह के लिए उसको यूज करता है। तो भाई जो टीवी यूज करता है playstation 4 स्लिम के साथ वो आता है वीयू की तरफ से, जो कि एक 32 इंचेस का फुल एच डी टीवी है। एंड उसके अलावा जो उसके पास playstation 4 की गेम्स हैं वो है G T A 5, God of War और डेज गॉन। भाई ने बहुत प्यारा सा मैसेज भी लिखा है लास्ट में। भाई कहता है लव you bro, भाई लव you to. And उसके अलावा ये कह रहा है कि होप मैं भी आपकी तरह एक बड़ा gaming चैनल बनूं। भाई पहली बात तो मेरा कोई बहुत बड़ा gaming चैनल नहीं है, बहुत छोटा सा है। एंड I hope कि जो आपका gaming चैनल है वो मुझसे भी कहीं ज्यादा आगे निकले। सो, भाई की कंप्लीट सेटअप की लुक के बारे में बात करते हैं। एंड सबसे पहली चीज जो यहाँ पर मुझे एकदम स्ट्राइक कर रही है वो है ये व्हाइट कलर का कैबिनेट। एंड ये जो शेल्व्स है ना इसके अंदर इसने बहुत अच्छा यूज किया हुआ है उनका। अपनी गेम की डिस्क के साथ साथ इसने कुछ शोपीस भी रखा हुआ है, जैसे ये छोटा सा फैन। उसके अलावा डेस्क के ऊपर भी देखें अगर हम तो वहां पर भी हमें कोई वायर मैनेजमेंट की कमी नहीं लग रही है। एंड उसके साथ में जो एक डेस्क पड़ा है उसके ऊपर इसने अपना लैपटॉप रखा हुआ है और एक छोटा सा लैंप रखा हुआ है और बुद्धा रखे हुए हैं। भाई ये दोनों चीजें ना तेरे सेटअप को बहुत अमेजिंग लुक दे रही है। और अगर मैं गलत नहीं हूं तो जो ये gaming डेस्क है इसका, उसके सेकंड ड्रॉर में इसने मोली बांधी हुई है। एंड I think शायद भाई ने भी अपने पूरे gaming setup की पूजा करी होगी, जैसे मैंने जब अपना pc बिल्ड किया था तो मैंने इसकी पूजा करी थी। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर I card में लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, जरूर देखना, वो बहुत अमेजिंग वीडियो है। In fact one of the most popular videos है मेरे चैनल की। एंड मैं प्रिंस भाई को भी यही बोलूंगा कि अपने सेटअप में कोई भी चेंजेस करने की नीड नहीं है, भाई बहुत सुंदर लग रहा है ये सेटअप। अल्टीमेट सेटअप्स की लिस्ट में जो मैं नेक्स्ट सेटअप फीचर कर रहा हूँ वो हमें भेजा है सागर जायसवाल ने, जो कि 20 ईयर्स का है, बट इसने अपनी बायो में कुछ मेंशन नहीं किया कि ये प्रोफेशनली क्या करता है, और उसके साथ साथ इसने अपनी सिटी वगैरह का भी कुछ मेंशन नहीं किया, तो प्लीज आप लोग ये ध्यान रखना। सो भाई के पास एक ps4 स्लिम है वन टीबी, जिसको ये यूज करता है सैमसंग की 49 inches 4K smart LED TV के साथ। अपने ऑडियो गेम को एनहांस करने के लिए ये सोनी की तरफ से आने वाला एक होम थिएटर सिस्टम भी यूज करता है 1000 वॉट्स का। भाई के पास एक gaming pc भी है जो इसने अपने मेन सेटअप के साथ तो नहीं रखा हुआ, बट उसकी कॉन्फ़िगरेशन है 1070 Ti graphics card, Ryzen 5 सैंतीस सौ, sixteen G B of बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज रैम। गेम्स में भाई के पास जो फिजिकल कॉपीज है वो है Watch Dogs 2, G T A 5 premium edition, Horizon Zero Dawn, Uncharted 4 और गॉड ऑफ वॉर। एंड भाई के पास 40 से भी ज्यादा डिजिटल गेम्स हैं। सागर भाई एपीसी की तरफ से आने वाला एक 1100 VA का यूपीएस भी यूज करता है एंड अपने वाईफाई कनेक्शन को सॉलिड रखने के लिए ये टीपी लिंक की तरफ से आने वाला एक वाईफाई एक्सटेंडर भी यूज करता है। FINALLY बात करते हैं भाई के ओवरऑल सेटअप की लुक के बारे में। एंड भाई सबसे पहले चीज तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि तूने वायर मैनेजमेंट इतनी क्लीन कैसे करी है, मुझे भी तो ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स लेने की जरूरत पड़ेगी सीरियसली। एंड खासकर जो टीवी लगा हुआ है ना, मतलब बिल्कुल सिमिलर लग रहा है जैसे मेरा टीवी लगा हुआ है, कोई भी वायर्स नहीं दिखती है। ये चीज मुझे बहुत ही सही लगी। उसके अलावा इसके डेस्क के पीछे ऑल तो मैं थोड़ी बहुत वायर्स देख पा रहा हूँ, बट यार देखो इतनी बहुत तो कहाँ ही छुपाएगा बंदा, मतलब इतनी तो दिखती है यार। एंड मैं पहले भाई को बोलने वाला था कि जो अपना 5.1 सराउंड साउंड वाला होम थिएटर सिस्टम है, इसके जो ये स्पीकर्स है ना, ये अलग अलग अपनी वॉल्स पे हैंग करवा ले, सो that जो साउंड आउटपुट है वो काफी इमर्सिव हो जाएगा, चारों तरफ से साउंड आएगी। बट फिर इसने अपने ईमेल के अंदर ये मेंशन किया हुआ है कि मैं अभी थोड़े टाइम के बाद इसको करवा लूंगा, एक्चुअली लॉकडाउन की वजह से ये रुका हुआ था। इसके अलावा भाई को किसी भी एडवाइस की नीड नहीं है एंड सेटअप बहुत ही अच्छा लग रहा है। इस एपिसोड की लास्ट एंट्री में फीचर कर रहा हूं अनिर्बन चक्रवर्ती की। भाई वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता है, तो I think मैं इसका नाम शायद गलत प्रोनाउंस कर रहा हूं, मुझे शायद बोलना चाहिए अनिर्बन चक्रवर्ती, है ना। भाई ने अपने ईमेल की स्टार्टिंग में एक बहुत ही प्यारा मैसेज लिखा है, भाई it would be so much proud moment for me if you feature my setup in your setup wars. Anirban भाई बिलीव मी, तेरा सेटअप फीचर करते वक्त ना प्राउड मोमेंट मेरे लिए है, ना कि आपके लिए, सच में। सो, भाई है 22 इयर्स का, जो कि एक एनिमेशन स्टूडेंट है और ये बिलोंग करता है वेस्ट बंगाल से, जैसे मैंने अभी बताया। भाई के पास एक काफी बेसिक सा लैपटॉप है जो वो यूज करता है अपने gaming पर्पस के लिए और I guess अपनी एनिमेशन की पढ़ाई के लिए भी। इसकी स्पेसिफिकेशंस है I three five thousand five U, eight G B की रैम है भाई के लैपटॉप में और Intel H D fifty five hundred integrated graphics है। भाई का भी एक यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है dead Prince gaming. Again channel का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट करना, सब्सक्राइब भी करना अगर चैनल पसंद आए तो। भाई अपने लैपटॉप के साथ एक कीबोर्ड, माउस और हेडफोन्स भी यूज करता है, बट पता नहीं क्यों इसने फॉर सम रीजन उनका मॉडल नंबर यहाँ पर मेंशन नहीं किया। भाई अपने लैपटॉप के साथ एक कंट्रोलर भी यूज करता है जो I believe PlayStation 2 वाले टाइप का है। तो भाई के ओवरऑल सेटअप की लुक देखने के बाद हो सकता है आपके मन में ये क्वेश्चन आए कि दिशांत भाई ने इसको अल्टीमेट सेटअप्स में क्यों इंक्लूड किया। भाई मैंने आपको पहले भी बताया था कि अल्टीमेट सेटअप्स में इंक्लूड होने के लिए आपको कुछ भी ओवर the top करने की नीड नहीं है। मैं यहाँ पर आप लोगों की फैमिली बैकग्राउंड या फिर आपका फाइनेंशियल स्टेटस जज करने नहीं बैठा हूँ एंड ना ही मैं चाहता हूँ कि उसी की वजह से आप सिर्फ अल्टीमेट सेटअप्स में फीचर हो पाओ। मेरा जो यहाँ पर अल्टीमेट सेटअप्स में फीचर करने का फंडा है ना भाई, वो अलग ही है सबसे। एंड वो ये चीज है, मैं आप लोगों को ये दिखाना चाह रहा था कि भाई का जहां पर सेटअप है ना वो शायद बहुत परफेक्ट जगह नहीं हो सकती, बट जो इसने अपना सेटअप रखने का तरीका दिखाया है वो बहुत ही अमेजिंग है। जो प्रेजेंटेशन है सेटअप दिखाने की और जो इसने छोटे मोटे अपने पर्सनल टचेस दिए हैं, खासकर जो wolverine की जो पेंटिंग लगा रखी है पीछे, जो कि तीन हिस्सों में बांट रखी है, उसके साथ साथ ये एक wolverine का फिगरीन भी रखा हुआ है साइड में। एंड इसने अपने कीबोर्ड माउस को भी खुद से येलो कलर किया होगा, शायद तभी इसने उनका मॉडल नंबर नहीं बताया।
साथ ही साथ इसने अपने हेडफोन्स को भी शायद येलो कलर में किया है। एंड इस येलो wolverine वाले थीम को और एनहांस करने के लिए इसने जो माउस पैड यूज किया हुआ है ना, जो कीबोर्ड के नीचे पड़ा है, वो भी शायद एक चार्ट पेपर ही लग रहा है जिसके ऊपर इसने कस्टम ड्रॉइंग कर रखी है खुद से। एंड ये चीज भी यार बहुत अमेजिंग लग रही है कसम से। मैं बस भाई को यही बोलना चाहूंगा कि भाई कोई भी इंप्रूवमेंट की नीड नहीं है तेरे सेटअप को। एंड भाई मैं सच बोल रहा हूँ कि इतना होलसम लग रहा है ना मुझे तेरा सेटअप देखकर, मतलब सच में लग रहा है कि तूने अपना दिल निकाल के रखा हुआ है इस सेटअप के अंदर। एंड मैं वही बात फिर से रिपीट करना चाहूंगा कि इस सेटअप को अपने चैनल के ऊपर फीचर करना तेरे लिए नहीं बल्कि मेरे लिए, पूरे Tech Khurana फैमिली के लिए एक बहुत ही बड़ा प्राउड मोमेंट है। And thanks for sharing this setup. So this is it guys, gaming setup wars ultimate edition के इस एपिसोड के लिए इतना ही। I hope आप लोगों को ये सारे सेटअप्स बहुत पसंद आए होंगे। एंड जिन लोगों का यूट्यूब चैनल है उनको सपोर्ट करना मत भूलना, links in the description. And video का लाइक टारगेट भी पूरा करवाना मत भूलना, 10,000 लाइक्स, ठीक है। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आडियोस।